Welcome to all, myself Dr Haren. आज का जो हमारा लेक्चर है ओनाइकोफोरा लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Peripatus के बारे में, जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो फाइलम ओनाइकोफोरा के अंदर आता है। अगर हम ओनाइको, अ, फाइलम ओनाइकोफोरा के बारे में हम डिस्कस करें तो अगर हम Peripatus की, अ, क्लासिफिकेशन की बात करें तो यहाँ जो फाइलम है वो ओनाइकोफोरा है और ओनाइकोफोरा को हम क्लो बेरर्स बोलते हैं। और यहाँ जो जीनस है वो Peripatus है, जिसको हम Living फॉसिल्स बोलते हैं। तो अब हम Living फॉसिल्स के बारे में समझते हैं कि ये Living फॉसिल्स होता क्या है। एक्चुअली में कि कुछ ऐसे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनमें क्या है कि इवोल्यूशन क्या है, ज़्यादा इवोल्यूशन नहीं हुआ है और उसके जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है उनके एंसेस्टर से मैच करता है। तो हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं Living फॉसिल्स के बारे में। Living fossils, अब हमने कहा कि जो Living फॉसिल्स है यहाँ यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में लेस इवॉल्व हुए हैं, यानी लेस इवॉल्व्ड लिविंग ऑर्गेनिज्म। इसके बाद हमने ये कहा कि इन लिविंग ऑर्गेनिज्म में क्या है कि ज़्यादातर जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो एंसेस्टर कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो यानी सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स एज एंसेस्टर, यानी जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स अभी हैं तो प्रेजेंट में उनके ज़्यादातर जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो एंसेस्टर से मैच करते हैं, उनमें कोई ज़्यादा इवोल्यूशन नहीं हुआ है। अब लिविंग अगर इसमें हम एग्जाम्पल की बात करें तो फाइलम हमारा ओनाइकोफोरा एग्जाम्पल है। इसके अंदर हम लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करें तो लिविंग ऑर्गेनिज्म है Peripatus. तो Peripatus इसका लिविंग ऑर्गेनिज्म है। इसके अलावा जो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है Peripatus, इसको हम कहते हैं Missing link कह देते हैं, Missing link between Annelida and Arthropoda. कहने का मतलब है कि जो Peripatus है या Onychophora की हम बात कर रहे हैं, इसको हम कहते हैं कि ये Missing link है एनालिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच में। तो आइए हम समझते हैं कि Missing link का मतलब क्या है। अगर हम Missing link की बात करें, हम इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। Missing link में ज़्यादातर क्या है, हम कहते हैं कि ये फॉसिल है, यानी जो ज़्यादातर लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो फॉसिल्स के फॉर्म में है। अब हम यहाँ एक एग्जांपल ले रहे हैं कि ये ए एग्जांपल है, ये ए एग्जांपल हमने जो लिया है ये एनालिडा है, एनालिडा। इसके बाद हमने कहा कि यहाँ पे एक बी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो इसको हम कह रहे हैं ओनाइकोफोरा। ओनाइकोफोरा में एग्जांपल हम क्या ले रहे हैं, Peripatus को, Peripatus. इसके बाद हमने क्या लिया, थर्ड लिविंग ऑर्गेनिज्म लिया है जिसको हम कह रहे हैं सी, इसे कह रहे हैं आर्थ्रोपोडा। तो यहाँ जो हम आर्थ्रोपोडा की बात कर रहे हैं वो सी है लिविंग ऑर्गेनिज्म। अब यहाँ क्या है कि जो हम यहाँ कह रहे हैं कि जो ये ओनाइकोफोरा है बी, तो ये ज़्यादातर ओनाइकोफोरा क्या है, फॉसिल्स है, तो हम कह रहे हैं ये फॉसिल्स है ज़्यादातर, तो फॉसिल्स हो गया। बट इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, एनालिडा से भी मैच करते हैं, यानी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है सिमिलर टू एनालिडा, और कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है आर्थ्रोपोडा से भी मैच कर सकते हैं, तो हम यहाँ कह रहे हैं सिमिलर टू आर्थ्रोपोडा।
तो ये जो बी लिविंग ऑर्गेनिज्म है यानी हमारा ओनाइकोफोरा जो Peripatus है, तो ये क्या करता है, एनालिडा के साथ भी मैच कर रहा है और आर्थ्रोपोडा के साथ भी मैच कर रहा है, यानी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स इसके सिमिलर है। तो इसी को हम क्या कह रहे हैं कि इसी को हम कहते हैं Missing link. Missing link कहने का रीजन क्या है कि ज़्यादातर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो क्या है, फॉसिल्स है इसमें। अब जो Peripatus है अभी हम डिस्कस कर चुके हैं कि ये क्या है, Living फॉसिल्स है। इसके बाद अगर हम हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें, जो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये नॉक्टर्नल लिविंग ऑर्गेनिज्म है। नॉक्टर्नल होने का रीज़न ये है कि इनका जो बॉडी है ये बहुत ही स्मूथ और क्यूटिकल का बना हुआ होता है जो कि फ्लेक्सिबल होता है, वेलवेटी स्ट्रक्चर होता है और उनको डिहाइड्रेशन का क्या है ज़्यादा चांसेस होते हैं, इसीलिए ये लिविंग ऑर्गेनिज्म नॉक्टर्नल होते हैं ताकि वो डिहाइड्रेशन को कम कर सकें। इसके अलावा जो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है Peripatus, वो कार्निवोरस है और ये ज़्यादातर कहाँ पाया जाता है, found under the bark of trees के नीचे या स्टोन्स के नीचे या वो ऐसा एरिया जहाँ पे ह्यूमिड एरिया हो। अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें, डिसकंटिन्यू डिस्ट्रीब्यूशन होता है। डिसकंटिन्यू डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है कि कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म, हम अगर हम कहें living organism, living organism not evenly distributed, यानी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, वो डिस्ट्रीब्यूटेड किसके फॉर्म में होता है, पैचेस के फॉर्म में, पैचेस फॉर्म में होता है। फॉर एग्जांपल कि ये एक ज्योग्राफिकल एरिया है, ये एक ज्योग्राफिकल एरिया है, ये एक ज्योग्राफिकल एरिया है, ये ज्योग्राफिकल एरिया है। अगर हम इसको नेमिंग कर दें ए बी सी और डी का हम नेमिंग कर दें, हम कह रहे हैं कि ये ए में मिलता है, फिर उसके बाद बी को छोड़ के सी में मिलता है, या हम कह दें कि डी में मिलता है। तो अब यहाँ देख रहे हैं कि ये आ, क्या कहते हैं कि यूनिफॉर्मली ये डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। यूनिफॉर्मली यानी ये क्या है कि इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, तो पैचेस के फॉर्म में डिफरेंट ज्योग्राफिकल एरिया पे पाया जाता है, तो इसी को हम डिसकंटिन्यू डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। अब डिसकंटिन्यू डिस्ट्रीब्यूशन है तो ये लिविंग ऑर्गेनिज्म कहाँ कहाँ मिलेगा? अब देखिएगा कि ये अफ्रीका में मिलता है, मलेशिया में मिलता है, ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, साउथ अमेरिका और न्यूजीलैंड में ये ओनाइकोफोरा यहाँ मिलता है। तो हम इसीलिए कह देते हैं ये जो एरिया है इनको इन ओनाइकोफोरा इनहिबिटेड एरिया भी कह देते हैं हम लोग। अब हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि जो Peripatus है एक Living fossil है जिसका हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। ओनाइकोफोरा जो फाइलम है वो दो वर्ड से डिराइव्ड हुआ है, ओनेक्स, ओनेक्स का मतलब होता है क्लो, फेरियन का मतलब होता है बेरियर, बियर टू बी। तो यानी ये ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसके पास क्लो बेरर होते हैं। यानी आप अगर ये पिक्चर में देखें तो यहाँ आप देखेंगे कि इस तरीके के दो स्ट्रक्चर इस तरीके से पाए जाते हैं इनके फीट पे। ये जो मैं रेड से ये स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, तो इस तरीके का जो ये स्ट्रक्चर मिलता है तो ये पेयर फॉर्म में होता है, तो इसी को हम कहते हैं क्लो। तो यानी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म में क्लो प्रेजेंट होता है। और ये जो क्लो होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में क्लो बेरर होते हैं, तो इनका जो क्लो होता है वो कर्व होता है, थोड़ा ये अंदर की तरफ मुड़ा हुआ होता है। अब ये बहुत ही एंशिएंट ग्रुप है तो ओनाइकोफोरा, तो यानी Peripatus की अगर हम बात करें तो इसीलिए हम Peripatus को क्या कहते हैं, missing link between the two taxonomic groups, यानी दो फाइलम के बीच में Missing link बोलते हैं। एनालिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच में इसको Missing link बोलते हैं। अगर आप बॉडी को देखें तो ये बॉडी क्या है, अगर आप पिक्चर में देखें तो ये कैटरपिलर की तरह दिखाई दे रहा है। अब एक चीज़ हमें और याद रखना है कि हमने कहा कि इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो सिमिलर होते हैं एनालिडा और आर्थ्रोपोडा फाइलम की तरह, बट इसके खुद के भी कुछ पिक्यूलर कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो यानी इसमें क्या है, आर्थ्रोपोडा के भी कैरेक्टरिस्टिक्स है, एनालिडा के भी कैरेक्टरिस्टिक्स जो सिमिलर है। इसके अलावा कुछ ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स है जो इन दो फाइलमों से मैच नहीं करते हैं। अगर हम Peripatus की बात करें तो Peripatus को सबसे पहले जो डिस्क्राइब किया गया था वो 1825 पे डिस्क्राइब किया गया था।
तब इसको फाइलम मोलस्का में इसको रखा गया था। तो ये जो Peripatus लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, यानी जो भी ओनाइकोफोरा के अंदर आने वाले लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, वो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को फाइलम मोलस्का के अंदर रखा गया था। मोलस्का के अंदर रखने का रीज़न ये था कि ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे वो स्लग लाइक थे, उनके अपीयरेंस के बेस पे इनको फाइलम मोलस्का में रखा गया। इसके बाद 1856 में बर्मिस्टर ने क्या किया कि इसको क्या किया, एनालिडा और आर्थ्रोपोडा फाइलम के बीच में रखा। तो बीच में रखने का रीज़न ये था कि ये माना जाता था कि इसमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो क्या है कि एनालिडा और आर्थो, आर्थ्रोपोडा फाइलम के बीच का था। इसके बाद क्या हुआ, 1874 में मोजली ने इनको फाइलम में रखा, एक फाइलम रखा जिसको हमने कहा आर्थ्रोपोडा फाइलम के अंदर रखा उसको। उनका ये कहना था कि जो इसके ज़्यादातर कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो क्या है, आर्थ्रोपोडा से मैच करते हैं, इसीलिए उन्होंने इसको क्या किया, फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंदर इसे रखा गया। इसके बाद 1874 में ही गुर्बे नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, इसको फाइलम एनालिडा के अंदर रखा। इसलिए रखा क्योंकि इसके ज़्यादातर जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो क्या थे, सिमिलर थे किसके, एनालिडा के साथ। और उन्होंने ही ये टर्म यूज़ किया, ओनाइकोफोरा जो टर्म है वो गुर्बे ने ही यूज़ किया था। बट बाद में बहुत साइंटिस्टों के बीच में कंट्रोवर्सीज रही, आर्गुमेंट्स रहे, बट अब हम इसको क्या और अब हम इसको क्या करते हैं कि एक फाइलम के अंदर पढ़ते हैं। ओनाइकोफोरा को फाइलम कहा गया और इस ओनाइकोफोरा फाइलम के अंदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को रखा गया है, उन्हीं में ये Peripatus इसका एक एग्जाम्पल है। तो यानी अब हम इसे सेपरेट फाइलम की तरह पढ़ते हैं। अगर हम पिक्चर में देखना चाहें तो आप पिक्चर में देख सकते हैं इनके पास पेयर ऑफ एंटीना प्रेजेंट होते हैं जिसको रिंज्ड प्री एंटीना कहा जाता है। इनके पास पेयर ऑफ सिंपल आई होता है, सिंपल आई है। जो माउथ है वो क्या है, प्रेजेंट होता है इनके पास। इसके अलावा जो आप ये जो ग्रीन सा स्ट्रक्चर देख रहे हैं, तो ये ग्रीन स्ट्रक्चर ये पेयर ऑफ क्लॉज प्रेजेंट है और इन अपेंडेजेस को कहा जाता है ट्रंक अपेंडेजेस। और ट्रंक अपेंडेजेस के अलावा कि इनके पोस्टीरियर रीजन में क्या है, अपेंडेजेस जो प्रेजेंट होते हैं उन्हें टर्मिनल फुट या अपेंडेजेस कहा जाता है। बॉडी में ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये जितने भी स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, इन स्ट्रक्चर्स को ट्यूबरक्यूल्स कहा जाता है। इन्हीं ट्यूबरक्यूल्स के स्ट्रक्चर्स के प्रेजेंस की वजह से ही ये लिविंग ऑर्गेनिज्म वेलवेटी टाइप का अपीयरेंस देता है।
अगर हम इसके हेड रीजन की बात करें तो हेड रीजन में क्या है, थ्री सेगमेंट्स होते हैं, तो बट ये सेगमेंटेशन बिल्कुल क्लियर नहीं होता है। और इसके अभी हेड वाले रीजन में हमने कहा कि two pair of jaws present होते हैं, sorry a pair of jaws present होते हैं, सिंपल आई प्रेजेंट होते हैं जो अभी हम पिक्चर में देख चुके हैं। और ये जो एंटीना है ये प्रेजेंट होता है, अ पेयर ऑफ एंटीना जो कि सेगमेंटेड है। अगर हम पिक्चर में देखें तो ये जो एंटीना आपको दिखाई देता है ये इस तरीके से सेगमेंटेड फॉर्म में होता है। ये जो एंटीना है सेगमेंटेड फॉर्म में है। इसके अलावा अगर हम बॉडी की बात करें तो बॉडी अनसेगमेंटेड है। इसके बाद अगर हम बात करें 14 से लेकर 43 पेयर ऑफ क्लॉज प्रेजेंट होते हैं। ये स्पीसीज टू स्पीसीज वेरी करता है। हम इसके लेग्स को हम स्टम्पी लेग्स भी बोलते हैं। स्टम्पी लेग्स कहने का मतलब ये है कि ये चिपक जाते हैं, तो इसलिए हम स्टम्पी लेग्स कह देते हैं। इसके अलावा हमने देखा है कि जो इनका मिड वेंट्रल जो सेक्स ऑर्गन होता है वो मिड वेंट्रल ओपनिंग होता है, जस्ट बिफोर द एनस से पहले ये ओप, ओपन होता है। जो ये ओनाइकोफोरा जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं ओनाइकोफोरा के अंदर, जैसे हम Peripatus की ही अगर हम बात करें, अगर Peripatus की ही बात करें तो इनके पास क्या होता है कि एक ऑर्गन होता है जो कि एक सब्सटेंस को सिक्रीट करता है, जो सब्सटेंस है प्रोटीनस ग्लू कहते हैं हम उसे। ये एक्चुअली में क्या है, अटैक करने के लिए यूज़ करता है अपने प्रे के लिए, या तो डिफेंस में यूज़ करता है। अब ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है Peripatus या ओनाइकोफोरा के अंदर आने वाले लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, तो ये अपने प्रे के ऊपर क्या करते हैं, सूट करते हैं अपने ग्लू को काफ़ी दूरी से यानी डिस्टेंस से। और ये जो ग्लू होता है ये सिक्रीट होता है स्लाइम ग्लैंड से, जो कि प्रेजेंट होता है tip of the specialised oral papilla के पास। तो स्पेशलाइज्ड ओरल पेपिलिया होता है। अगर हम पिक्चर में देखें तो यहाँ क्या होता है कि इस तरीके से ओरल पेपिलाई प्रेजेंट होता है, तो इसके जो टिप होता है, टिप पे ये हमारा स्लाइम ग्लैंड प्रेजेंट होता है जो कि हमारा इस ग्लू को सिक्रीट करता है। और कई बार जो हमने देखा है कि ओनाइकोफोरा या ओनाइकोफोरा के अंदर आने वाले जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है वो क्या करते हैं कि अपने प्रे को क्या करते हैं, बाइट करते हैं और अपना ये प्रोटीनस जो ग्लू है वो सिक्रीट करते हैं, जिससे जो उनका प्रे हो वो इंटेंगल्ड हो जाए इसी ग्लू के अंदर।
और उसका क्या है कि उनकी जो टिश्यूज़ हैं वो सॉफ्ट हो जाए और लिक्विडिफाइड हो जाए और उससे और प्रे क्या है वो उसकी डेथ हो जाए। एक्सक्रीशन हम देखते हैं ये नेफ्रिडिया के थ्रू इसका एक्सक्रीशन होता है। अगर रिस्पायरेशन देखें ये ट्रैकिया के थ्रू होता है और ट्रैकिया की जो ओपनिंग है वो उसको हम स्पाइरेकल्स बोलते हैं। सेक्सेस ये सेपरेट होता है और ये ओविविपेरस होता है और ओविविपेरस और विविपेरस दोनों ही ये होते हैं। आई होप आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.